हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। हाल ही में hiroshima में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया गया। आज हम उसी के बारे में जानेंगे। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जापान के hiroshima में महात्मा गांधी की आवक्ष प्रतिमा के अनावरण समारोह में उपस्थित रहे। जो महात्मा गांधी की आवक्ष प्रतिमा hiroshima शहर को भारत सरकार की ओर से एक उपहार के रूप में कार्य करती है, जो भारत और जापान के बीच दोस्ती और सद्भावना के सार्थक और महत्वपूर्ण प्रतीक को दर्शाती है। यह प्रतिमा, इस प्रतिमा की प्रस्तुति उन्नीस सौ उन्नीस से इक्कीस मई 2023 तक जी सेवन शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान हुई। प्रसिद्ध पद्म विभूषण पुरस्कार विजेता श्री राम वनजी सुतार द्वारा बनाई गई विजय प्रतिमा, यह विजयी प्रतिमा जो है लगभग 42 इंच ऊंची है। इसे टिकाऊ कांस्य सामग्री से बनाया, तैयार किया गया है, बनाया गया है। इसे मोटोयासु नदी के बगल में तैनात किया गया है, जो प्रतिष्ठित एबम डोम के पास स्थित है। एबम डोम एक प्रसिद्ध स्थल है जो पर्यटकों और स्थानीय लोगों सहित प्रतिदिन हजारों लोगों को आकर्षित करता है। यहाँ पे लोग घूमने के लिए आते हैं। महात्मा गांधी की आवक्ष प्रतिमा के लिए चयनित स्थान को विशेष रूप से गांधी शांति और अहिंसा से संबंधित एकजुटता का प्रतीक चुना गया था। जैसा कि आप जानते हैं, गांधी अहिंसा, शांति और अहिंसा में विश्वास रखते थे, इसीलिए इस स्थान को चुना गया है। तो आज हमने जाना hiroshima में जो गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया गया उसके बारे में। Thank you.